नमस्कार, आप देख रहे हैं NewZ World India. मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं उत्तराखंड की खास खबरों पर। Chief of defence staff general Bipin Rawat ने मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत से उनके दिल्ली स्थित आवास पर मुलाकात की है। जनरल रावत ने मुख्यमंत्री की तबीयत पूछी और शुभकामनाएं दी है। उन्होंने मुख्यमंत्री के परिवारजनों का भी अच्छे स्वास्थ्य होने की कामना की है। मुख्यमंत्री ने आभार व्यक्त करते हुए कहा कि अब वह और उनके परिवारजन पूरी तरीके से स्वस्थ हैं। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत कोरोना को हराकर काम पर लौट आए हैं। उनकी पत्नी और बेटी को भी स्वस्थ होने के बाद एम्स से छुट्टी दे दी गई है। मुख्यमंत्री बुधवार को देहरादून पहुंच रहे हैं। मुख्यमंत्री ने अचानक लौटने का कार्यक्रम बनाया है। और वहीं भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बंशीधर भगत ने मंगलवार को अपने भीमताल दौरे के दौरान कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर इंदिरा हृदयेश की उम्र पर आपत्तिजनक टिप्पणी करते हुए ऐसी बात कह दी कि मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत को पार्टी की ओर से माफी मांगनी पड़ गई। वायरल हुए एक वीडियो में भगत कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए नेता प्रतिपक्ष की उम्र पर आपत्तिजनक टिप्पणी के साथ ये कहते हुए सुनाई दिए हैं कि वृद्ध नेता प्रतिपक्ष के संपर्क में अब कौन आएगा, डूबते जहाज के संपर्क में कौन आता है। उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री Harish rawat ने Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी और बसपा सुप्रीमो Mayawati के लिए Bharat Ratna की मांग की है। Harish rawat ने ट्वीट कर कहा है कि दोनों ही प्रखर राजनीतिक व्यक्तित्व हैं, उनकी राजनीति से सहमत या असहमत हुआ जा सकता है। उन्होंने लिखा है कि इस बात से इनकार नहीं कर सकते कि सोनिया जी ने भारतीय महिला को सामाजिक गरिमा और सामाजिक समर्पण व जनसेवा के मापदंडों को नई ऊंचाई प्रदान की है। Mayawati जी ने वर्षों से पीड़ित शोषित लोगों के मन में एक अद्भुत विश्वास का संचार किया है। भारत सरकार को इन दोनों के बारे में सोचना चाहिए और इस वर्ष Bharat Ratna देकर सम्मानित किया जाना चाहिए। उत्तराखंड में पिछले तीन दिनों से ठंड लगातार बढ़ रही है। उत्तराखंड में अधिकतर इलाकों में बारिश भी जारी है। वहीं आज राजधानी देहरादून में गरज के साथ बारिश हुई है। सुबह दस बजे के बाद अचानक देहरादून में मूसलाधार बारिश होने लगी। चारधाम, औली सहित राज्य की ऊंची चोटियों पर बर्फ की सफेद चादर ढकी हुई है। आज भी यहां बर्फबारी हुई है। राज्य में कड़ाके की सर्दी पड़ रही है। लोग सर्दी से बचाव के लिए अलाव का सहारा भी ले रहे हैं। उत्तराखंड में कोरोना संक्रमित मरीजों की मौत के मामले थम नहीं रहे हैं। प्रदेश में दो सौ चौवन नए संक्रमित मिले हैं। वहीं बीते 24 घंटे में 9 कोरोना मरीजों की मौत हो गई है। कुल संक्रमितों का आंकड़ा बानवे हजार तीन सौ पैंसठ पहुंच गया है। सक्रिय मरीजों की संख्या की बात की जाए तो 3,717 हो गए हैं। स्वास्थ्य विभाग की रिपोर्ट के अनुसार 12,356 सैंपलों की जांच रिपोर्ट नेगेटिव आई है। वहीं देहरादून जिले में सबसे अधिक 90 कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं। Bird flu के चलते प्रशासन हाई अलर्ट पर है। देश में चल रहे Bird flu के प्रकोप को लेकर नैनीताल चिड़ियाघर में वन्य जीवों के आहार से अंडा और चिकन पर पूर्ण तरीके से रोक लगा दी गई है। साथ ही जू में आने वाले पर्यटकों को प्रवेश द्वार पर सैनिटाइज किया जा रहा है, जबकि वन्य जीवों से दूरी बनाए जाने को लेकर भी इंतजाम यहां पर कर लिए गए हैं। Nainital Zoo के अधिकारी अजय रावत ने बताया कि जू अथॉरिटी की ओर से देश के सभी चिड़ियाघरों को Bird flu की आशंका को देखते हुए अलर्ट जारी कर दिया गया है।
स्वास्थ्य विभाग इन दिनों टीबी के मरीजों की पहचान के लिए व्यापक अभियान चला रहा है। नैनीताल जिले में लगभग एक लाख लोगों की स्क्रीनिंग की जानी है। पहले चरण में स्वास्थ्य विभाग द्वारा हजारों लोगों के बलगम की जांच की गई है, जिसमें सत्रह टीबी के पॉजिटिव मरीज सामने आ गए हैं। इसके अलावा अब दूसरे चरण का अभियान शुरू किया जा रहा है। सीएमओ जोशी का कहना है कि जिले में टीबी की रोकथाम के लिए हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं और आशाओं की मदद से इस अभियान को चलाया जा रहा है। गणतंत्र दिवस के मौके पर नई दिल्ली में राजपथ पर होने वाली परेड के लिए उत्तराखंड की झांकी का भी चयन किया गया है। राजपथ पर केदारखंड की झलक दिखेगी, जिसमें राज्य पुष्प, पशु और पक्षी एक साथ नजर आएंगे। रक्षा मंत्रालय में झांकी के चयन के लिए छह दौरे का मंत्रणा हुई थी, जिसमें उत्तराखंड की झांकी जगह बनाने में कामयाब रही है। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। बने रहिए NewzWorldIndia के साथ। नमस्कार।